Hello everyone, welcome back to my channel. हमारे पास कई पेरेंट्स के सवाल आ रहे थे कि वो स्ट्रोलर खरीदना चाहते हैं और उन्हें थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि बेबी के लिए कौन सा स्ट्रोलर खरीदना सही है। तो आज मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आई हूँ LuvLap Alpha स्ट्रोलर का। ये क्या प्रोडक्ट है, इसमें क्या क्या फीचर्स हैं, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम जानेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब भी आप अपने बेबी के लिए स्ट्रोलर खरीदना चाह रहे हैं तो आपको स्ट्रोलर में चार चीज़ें ज़रूर देखनी चाहिए। नंबर वन है कंफर्टेबल, यानी कि वो स्ट्रोलर आपके बेबी के लिए कंफर्टेबल होना चाहिए। बेबी को उसमें लिटाना है, बिठाना है तो कंफर्ट का पूरा ध्यान आपको रखना है। नंबर टू है सेफ्टी, वो जो स्ट्रोलर है वो बेबी के लिए हंड्रेड परसेंट सेफ होना चाहिए। नंबर थ्री है कन्वीनियंस, पेरेंट्स को वो स्ट्रोलर जो है हैंडल करना है तो उसको चलाना, उसको कैरी करना आपके लिए कन्वीनियंट होना चाहिए। नंबर फोर है ड्यूरेबल, वो स्ट्रोलर ड्यूरेबल होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए ताकि अच्छे टाइम तक चले। ऐसा ना हो कि आपने आज खरीदा और दस दिन बाद ही वो स्ट्रोलर जो है वो टूट जाए। तो इन चार बातों का आपको ज़रूर ध्यान रखना है बेबी के लिए स्ट्रोलर खरीदते वक्त। अब बात करते हैं LuvLap Alpha स्ट्रोलर के बारे में, इसमें क्या खास फीचर्स हैं और आपको इसको क्यों कंसिडर करना चाहिए। सबसे पहली चीज़, ये जो स्ट्रोलर है ये एक्स्ट्रा स्पेशियस है, यानी काफ़ी स्पेस इसमें दिया गया है। बेबी को आपको बिठाना है, लेटाना है या फिर बेबी को रिलैक्स करना है तो अच्छे से बेबी जो है इसमें रिलैक्स कर सकता है, बेबी इसमें कंफर्टेबल रहेगा। इसमें आते हैं हैवी ड्यूटी व्हील्स, तो आपको बेबी को कहीं भी बाहर लेके जाना है तो उसके लिए अच्छा ऑप्शन है। मान लीजिए आपको मॉल लेके जाना है, पार्क में लेके जाना है या फिर ट्रैवल के लिए आपको जाना पड़ रहा है, तो ये जो व्हील्स हैं ये काफ़ी स्टर्डी हैं और काफ़ी अच्छे सपोर्ट देते हैं। इसमें आता है रिवर्सिबल हैंडल बार, यानी कि आप इसके हैंडल को दो साइड से जो है एडजस्ट कर सकते हैं। कई पेरेंट्स चाहते हैं कि वो अपने बेबी को सामने से देखते रहें, तो आप बेबी के सामने की तरफ इस तरह से भी हैंडल कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कि बेबी के पीछे की तरफ से आप जो स्ट्रोलर है उसको कंट्रोल करें तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। जैसे मैंने बात की थी बेबी सेफ्टी की, तो इस स्ट्रोलर में बेबी की सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रखा गया है। इसमें आता है फाइव पॉइंट सेफ्टी हार्नेस। इस स्ट्रोलर में आता है एक्सटेंडेड फोल्डेबल कैनोपी, यानी कि मान लीजिए आप बच्चे को धूप में लेके जा रहे हैं या फिर हल्की हल्की बारिश हो गई है तो ये आपके बेबी को इससे प्रोटेक्ट करेगी। इसमें आता है मल्टी लेवल रिक्लाइनर, यानी कि जब आप बेबी को स्ट्रोलर में बैठा रहे हैं तो आप बेबी को अगर पूरा लिटाना चाहते हैं, बेबी सोना चाहता है तो आप इसको सीधा कर सकते हैं, बेबी को हल्का सा बैठाना है तो वैसे कर सकते हैं, या फिर बेबी को बिल्कुल सीधा बैठाना है तो मतलब तीन पोजिशन में आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें आता है शॉक एब्जॉर्बर, यानी कि मान लीजिए आप अपने बेबी को बाहर लेकर जा रहे हैं, एकदम से कोई बम्प आता है या झटका लगता है तो ये शॉक एब्जॉर्बर ये इंश्योर करता है कि बेबी को किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो। इसमें आता है डिटैचेबल हैंडरेल, ये आगे की तरफ आता है और इसको अगर आप चाहें तो इसको ईजिली निकाल भी सकते हैं। इस स्ट्रोलर में आता है सेफ्टी रियर व्हील ब्रेक, यानी कि मान लीजिए आप कहीं घूमने जा रहे हैं और एकदम से एक स्लोप आया, ढलान आ रहा है, तो वो जो स्ट्रोलर है वो नीचे एकदम से ना चला जाए, उसमें बेबी भी बैठा है, तो उसकी सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए ये जो ब्रेक है आप अगर इसको लगा देंगे तो स्ट्रोलर आगे की तरफ नहीं जाएगा। एडजस्टेबल फुटरेस्ट इसमें अवेलेबल है, यानी कि बच्चा अगर सो रहा है, बच्चा बैठ रहा है, बच्चा रिलैक्स कर रहा है तो उसके अकॉर्डिंग आप फुटरेस्ट को एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें आता है एक बिग स्टोरेज बास्केट, तो इसमें आप अपने बेबी से रिलेटेड कोई सामान, बेबी के टॉयज, वाइप्स या बेबी बैग रख सकते हैं, डायपर बैग रख सकते हैं या फिर अपना कोई सामान भी इसमें रख सकते हैं। बात करें इस स्ट्रोलर की सीट की तो काफ़ी सॉफ्ट और कंफर्टेबल इसकी सीट है। इसमें आता है one touch one hold button, यानी कि इसमें एक बटन को प्रेस करके आप इजीली इसको बंद कर सकते हैं या खोल सकते हैं और इस स्ट्रोलर को आप इजीली कैरी भी कर सकते हैं, जो कि ये इंश्योर करता है कि आपको किसी भी तरह की परेशानी ना हो और आपके लिए टोटली कन्वीनियंट हो। तो फ्रेंड्स, ओवरऑल स्ट्रोलर में वो सारे फीचर्स हैं जो कि एक अच्छे स्ट्रोलर में होने चाहिए। अगर अपने बेबी के लिए एक स्ट्रोलर खरीद रहे हैं तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं या देखना चाहते हैं तो आप इसे लव लैप या फिर अमेजॉन की साइट पर जाकर देख सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। क्या आप अपने बेबी के लिए स्ट्रोलर यूज़ करते हैं? मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.